नमस्कार, जै जोहार, जै छतीस गड़, मैं है मंत बगेल, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस योट्यूब चैनल में आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे छतीस गड़ राज्य में जिलो का गठन हम लोगों ने अभी तक छतीस गड़ राज्य की स्थापना किस परकार से हुई, किस परकार से आंदोलन चलाए गया और किस तरह से एक नॉवंबर सन 2000 को छतीस गड़ राज्य अस्तितों में आया इसके बाद छतीस गड़ राज्य के प्रतीक जैसे राजकिय पसूर, राजकिय व्रिक्ष, राजकिय पक्षी इन सब चीजों पर विस्तार पूरवक से हम लोगों ने चर्चा कर लिया, राज्य स्थापित हो गया, राज्य को उसके प्रतीक चिन्ध भी मिल गए अब हमको देखना है कि छतीस गड़ राज्य में जो जिले हैं, जिनका अलग-अलग समय में गठन किया गया, जो संभाग है, वो कब-कब इनका गठन हुआ, किस तरह से गठन हुआ, क्या गठना करम रहा, इन सब चीजों को हम लोग देखेंगे, जिस तरह से हम लोगों ने 26 गड़ के स्थापना से संबंधित तिथिक्रम को देखा था, ठीक, वैसे ही हमें 36 गड़ राज्य में जिले के गठनों को भी देखना है, मैं इसको दो भाग में पढ़ाने वाला हूँ, 36 गड़ राज्य में जिले के गठन को, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक तरह स जो सन है या फिर मैं बोलू डेट तिथी उसको जो है सिक्वेंस में आप लोगों को बताऊंगा आप लोगों को याद करवाऊंगा आप लोगों को रटने की आवश्यक्ता नहीं होगी मैं चीजों को बार-बार दोहराऊंगा ताकि वो चीजे जो है आपके दिमाग में 36 गढ के मैप में ड्रॉ करेंगे एक एक जिले को हम लोग बनाएंगे और आप लोग भी बनाओगे हाला कि शुरू में आप लोगों को थोड़ा सा दिक्कत होगा तीडा मेडा बनेगा अला तीडा बनेगा लेकिन धीरे-धीरे आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो 36 गढ का जिलों का गठन तो इसको हम लोग शुरू करेंगे 1854 से आप लोगों का एक रिविजन भी हो जाएगा ठीक 1854 में क्या हुआ था जब हम लोग 36 गढ राज्य इस्थापना से संबंधित घटना क्रम जब हम पढ रहे थे तिथी क्रम जब पढ रहे थे तब मैंने बताया था क कि 1854 में 36 गढ राज्य का जो विलय है यह हुआ ब्रिटिस सामराज्य में ठीक इससे पहले 36 गढ जो है वो जो मराथे हैं नाकपूर के जो भोसला सासक है उनके अधिनस्त था और फिर यह जो है ब्रिटिस सामराज्य के अधिनस्त हो जाता है तो काफी इंपोर्टेंट या कमपनी या ब्रिटिस सामराज्य में किस वर्स विलय हुआ था तो 1854 और किस नीती के तहत हुआ था तो हडप नीती के तहत हुआ था इस समय भारत का गवर्नर जनरल लाड डलहोजी था तो यह तमाम बाते ध्यान रखना अब आते हैं हम लोग अपने मेन पॉइंट पर म मुख्य मुद्दे पर बोलूं जिलों का गठन जैसे ही 36 गड़ को ब्रिटिस सामराज्य के अंतरगत मिलाया गया तो अंग्रेजों ने काफी प्रशासनिक फेर बदल करना सुरू कर दिया और सुरू में तो कुछ तहसिल बगेर बनाया गया उसको हम लोग आगे देखेंग ठिक जब इतिहास पढ़ेंगे बात करें हम लोग जिलों की तो 36 गड़ छेत्र में जिलों के गठन की सुरुवात होती है 1861 में कुछ चीज़े रिपीट होंगी जो हम लोग 36 गड़ के स्थापना से संबंदी तिथिकरम देखा था उसमें से काफी सारी चीज़े आएंगी ठिक तो 1861 में क्या हुआ था मैंने बताया था कि 1861 में भारत में या फिर कहें ब्रिटिस भारत में बहुत सारे प्रांतों की स्थापना की गई बहुत सारे नहीं बोलना चाहिए कुछ प्रांतों की स्थापना की गई जिसमें से एक प्रांत था मध्य प्रांत मध्य प्रांट मध्य प्रांट ये कभी स्थापित हुआ 1861 में 2 नवंबर 1861 में मध्य प्रांट की स्थापना की जाती है और हमारा जो 36 गड़ छेतर है जिसको 1854 में अंग्रेजों ने ब्रेटिस सामराज्य में सम्मिलित कर लिया है तो 1861 की स्थिती में मध्य प्रांट में मतलब मध्य प्रांट का गठन होता है और हमारे 36 गड़ को इसी मध्य प्रांट के अंतरगत रखा जाता है और 36 गड़ छेतर में 3 जिलों का गठन किया जाता है तो उसमें से जो चतिजगण का छेत्र था, यहाँ पर तीन जिलों का गठन किया जाता है, तो यहाँ पर ध्यान रखोगे, सबसे पहला जो इस थापित जिला था, मैं यहीं लिखूँगा, नमबर वन कर दे रहा हूं, रायपूर, पूछा भी गया है काफी बार की चतिजगण का प्राचीन तम जिला कौन सा है, दूसरा जिला था, बिलासपूर, ठिक, दूसरा बिलासपूर, तीसरा संबलपूर, यह नाम थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा होगा, काफी सारे लोगों को, संबलपूर, ठिक, तो तीन जिले, तो मध्य प्रांत में क्या-क्या घटना घटित हुआ, एक तो भई सबसे पहले, भारत में कुछ प्रांतों का घठन किया गया, जिसके तहत, मध्य भारत के कुछ छेत्रों को मिला करके, मध्य प्रांत, नामक एक, राज्य प्रांत, स्टेट कुछ भी बोलो की स्थापना की गई ठिक अंग्रेजी में इसको बोला जाता था Central Province ठिक Central Province कौन-कौन सा छेतर आता था मैंने बताया हुआ है एक तो भाई महराश्टर का छेतर आता था मद्ध प्रदेश का छेतर आता था 36 गड़ का बहुत सार बहुत प्रदेश, 36 गड़ और उडिसा इसके कुछ छेतरों को मिला करके ब्रिटिस काल में प्रांत बनाये गया मध्य प्रांत दो नवंबर सन अठारा सव 161 ठिक अब इसी वर्ष जिले बनाये गए कितने जिले सुनते जाएगा और नोट डाउन भी करते जाना है ठिक सिक्वेंस को ध्यान में रखना है मैं पूरा सिक्वेंस से चलूँगा ठिक तो तीन जिले कौन-कौन से बने तो राइपूर, बिलासपूर और संबलपूर तीनो पूर-पूर वाले हैं तो याद रह सकता है प्रश्म कैसे पुछा जाता है भई कि 36 गड़ के प्राची ने तम जिले कौन से तो राइपूर, बिलासपूर दोनों अगर ऑप्शन में दोनों में इसको एक है तो वही आंसर होगा दोनों है तो दोनों आंसर होगा ठिक तो यह हुआ, अब 1862 को पकड़ते हैं संभाग को भी इसी में मैं लेके चलूँगा, पांच ही तो संभाग है ना, 1862 में कमिस्टनरी प्रणाली की सुरुवात की जाती है, संभाग ये वैवस्था की सुरुवात की जाती है ब्रिटिस भारत में, और जो मद्य प्रांत है, जो राज्य, इसमें पांच संभाग स्थापित किये जाते हैं, ठीक, पांच संभाग कौन-कौन से बनाए गए थे, एक तो बनाए गया नागपूर, एक बनाए गया जबलपूर, एक बनाए गया सागर, एक बनाए गया नासिक गोदावरी वाला चेत्र, ठीक, गोदावरी सं और पाँचवां चतीस गड़ संभाग तो इस तरह से 1862 में 366 गड़ को जिसमें ये तीन जिले बनाए गए हैं ना 1868 में तो 1862 में 366 गड़ संभाग अस्तित्व में आया 37 गड़ संभाग जिसके अंतरगत तीन जिलों को रखा गया और संभाग मुख्यालय के रूप में राइपूर को चुना गया ठिक तो ध्यान रहे गई है 1862 में 366 गड़ संभाग की स्थापना हुई इसको हम लोग राइपूर संभाग भी बोल सकते हैं अगर आप से पूछा जाए राइपूर संभाग की स्थापना कब हुई गठन कब हुआ तो 1862 में वहाँ पर लगा सकते हैं ठिक तो राइपूर संभाग या 36 गड़ संभाग तो ओफीसियली 36 गड़ संभाग इसको बोला गया तो 36 गड़ संभाग की स्थापना हुई 1862 में कौन-कौन से उसके जिले थे तो राइपूर जिला था, बिलासपूर जिला था, संभलपूर जिला था, संभाग मुख्याले राइपूर को बनाये गया, ठिक, आगे बढ़ते हैं, अच्छा, यहाँ पर एक पिष्ट है, सरगुजा वाला भाग इस समय 36 गड़ के अंतर रखा गया था, गुदावरी नदी का प्रवहाचेत्र जिस जिस तरप था ना, उसको गुदावरी संभाग बना दिया गया था, ठिक, तो गुदावरी संभाग के अंतरगत बस्तर छेत्र को रखा गया था, यह भी ध्यान में रखेंगे, अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं 1905 क्या हुआ था बंगाल विभाजन बंग भंग तो इसके तहत क्या हुआ था 1905 के बंगाल विभाजन के तहत कुछ लोगों को लग रहा होगा कि जो मैं छतिज़गर राज्य गठन वाला पढ़ाया था सेम वही चीज़ पढ़ाया जा रहा है तो ऐसा नहीं है अभी थोड़ देर में ही आप लोगों को पता चल जाएगा थिक कुछ चीज़े है सेम बट आगे आप लोगों को नई चीज़े देखने को मिलेगी थिक तो 1905 में बंग भंग अर्थाद बंगाल विभाजन होता है एक भारत के वैसरा हुए लाड करजन थिक फूट डालो राजकरों की न चेत्र में भी देखने को मिलता है होता क्या है कि यह जो संबल पूरवाला जो एरिया है इसको 36 गड़ से प्रिथक कर दिया जाता है अलग कर दिया जाता है 36 गड़ से संबल पूरवाले चेत्र को अब यहां पर देखना संबल पूरवाले चेत्र में पांच रियासते हुआ करती थी जिनको उठा करके बंगाल प्रांत के उडिशा छेत्र में सम्मिलित कर दिया जाता है उडिशा उस समय अलग से राज्य नहीं था ध्यान रखना वो बंगाल प्रांत के अंतरगत आता था जिस तरह से मध्यप्रांत एक प्रांत था वैसे ही बंगाल भी एक प्रांत थ जो कि British भारत के पुराने प्रान्तों में से एक था, ठीक, ठीक, तो बंगाल प्रान्त के उडिसा छेत्र में संबलबूर, और उसके अधिनस्त, उसके साथ विजो पाँच रियासते थी, उनको उठा करके कहां डाल दिया जाता है, बंगाल प्रान्त के उडिसा छेतर में, कौ फिर होगा सोनपूर, चौथा होगा बामरा, पांचमा होगा रायल खोल, ठीक, तो इन पांच रियासतों को जो कि संबलपूर छेतर के अंतर गताते थे, इनको बंगाल प्रांत के उडिशा छेतर में सम्मिलित कर दिया जाता है, या फिर हम बोलें कि तीन जिले बनाये गए थे, तो एक को माइनस कर दिया गया, उडिशा में सामिल कर दिया गया, ठीक, तो यहां से पांच रियासते बंगाल प्रांत के उडिशा छेतर में सम्मिलित कर दिया गया, इनका नाम पूछा गया है, तो ध्यान रखना है, आप लोगों को काला हंडी, पटना, सोनपूर, बामरा, रायल खुल, अब यहाँ पर अगला चीज देखिएगा, चतीस गड़ से पांच रियासतों को अलग करके बंगाल प्रांत के उड़िशा छेतर में सामिल कर दिया गया, दूसरा चीज क्या किया गया, बंगाल प्रांत की छोटा नागपूर का पठार, जो आज के समय में जारखंड राज्य के अंतरगत आता है ना, तो वो भी उस समय अभी मैं नक्से में नहीं बताऊंगा, नक्से में कब बताऊंगा अगले वाले लेक्चर में, ठीक, तो अभी बस आप लोग ठेवरी देखिए, सुनिए, दिमाग में बैठाईए, नोट्स बनाईए, ठीक, तो बंगाल प्रांत के जारखंड छेतर के छोटा नागपूर क का पठार, अब यहाँ पर यह मत सोचना कि छोटा नागपूर का पठार यह नागपूर के आसपास होगा, अच्छा जो मध्य प्रांत जो राज्य बनाया गया प्रांत बनाया गया, उसकी राजभानी नागपूर को बनाईगी, यह वाली नागपूर नहीं, जो वाला नागपूर चोटा नागपूर का जो पठार है यह जारखंड में है जारखंड और हमारे चत्तिसगड में भी इसका कुछ भाग विश्ट्रीत है ठीक तो चोटा नागपूर के पठार के अंतरगत पांच रियासतों को चत्तिसगड में सामिल किया गया कौन-कौन सी थी ये रियासते अब देखना अब अच्छे से समझ में आएगा अब लोगों को किसमें सामिल किया गए कूरिया ठीक कूरिया दूसरा चांग भखार चांग भखार तीसरा सर्गुजा चौथा जस्पूर पांचवा उदाइपूर ठीक तो ये पांच रियासते अब देखो ये जो पांचो रियासते हैं कूरिया सर्गुजा जस्पूर इनसे तो कुछ पता चला होगा न हमारे 36 गड़ का उत्तरी भाग है जिसको हम लोग सीधा सीधा सर्गुजा संभाग बोल सकते हैं और वर्तमान 36 गड़ का जो अस्तित्व है या फिर मानचित्र है वह स्वता ही तयार हो जाता है जो ऐसे कुछ है न हमारे 36 गड़ का नक्सा अगर मैं बनाने की कोशिश करूं ठीक ये ऐसे ठीक तो इस तरह से जो हमारा जो 36 गड़ है ये इसका जो वर्तमान जो मानचित्र है ये अस्तित्व में आता है ठीक इधर उपर में है ये सर्गुजा वाला संभाग ठीक तो ये वाला भाग हमको कप प्राप्त हुआ 1905 में और इस तरह जो है वो अपना क्या बोलते हैं एक काफी नीचे तक था ठीक ऐसा कुछ लगा हुआ था संभलपूर वाला छेत्र तो 1905 में हमारे 36 गड़ से ठीक हमारे 36 गड़ का ये वाला जो भाग है संभलपूर वाला भाग जहां पर काला हांडी पटना सूनपूर बामरा रायर खोल जैसे रियासते थी उनको बंगाल प्रांत के उड़िसा छेत्र में सामिल किया गया और उसके बाद बंगाल प्रांत के छोटा नागपूर के पठार छेत्र से पाँच रियासतें कोरिया चांगभकार सरगुजा जस्पूर और उदैपूर इनको जो है 36 गड़ में सम्मिलित किया गया तो इस तरह से वर्स 1905 म बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप या प्रभाव स्वरूप हमारे 36 गड़ छेत्र का वर्तमान स्वरूप या वर्तमान नक्सा स्वतह ही तैयार हो गया ठीक इस तरह से आप लोग ध्यान में रखेंगे अब यहाँ पर जो 36 गड़ था कुछ कुछ देखा जाए तो यह हो जाएगा हमारा बिलासपूर जिला यह हो जाएगा अपना रायपूर जिला और यह वाला जो भाग था यह इधर अपना गुदावरी संभाग के अंतरगत आता था ठीक तो इस तरह से जो सरगुजा वाला छेत्र है वो हमको 1905 में मिला ठीक तो इसको जो है जो है पूर रियासत के बारे में बताँगा आगे तो रियासतों को भी आसपास के जिले संभाग के अंतरगत रखा जाता था लेकिन रियासतों का जो सासन प्रशासन है वो अलग से होता था ठीक है ओश्यासनिक स्वीधा या थोड़ा सा कुछ सुभीधा वो उसके लिए आसपास के साथ में जोड़ दिया जाता था लेकिन वो अलग से एक देश के बराबर होते थे वहाँ पर अंग्रेज्यों की अलग तरह की सासन वेवस्था चलती थी राजा को वो पूरी तरह से अपने कंट्रोल में रखकर दिवान के माध्यम से सास और क्या घटना घटित हुई थी हमारे 36 गड़ से 5 रियासते बंगाल प्रांत के उडिशा छेतर में सम्मिलित किया गया और उधर से बंगाल प्रांत के छोटा नागपूर के पठार से 5 रियासते हमारे 36 गड़ में दिया गया था मतलब लेन देन हुआ था 5 गया तो 5 आया तो कौन-कौन से गए और कौन-कौन से आए, ये नाम आप लोगों को ध्यान में रखना है, मैं एक बार फिर से दोहरा देता हूँ, जो गए, कालाहंडी, पटना, सोनपूर, बामरा, रायल खोल, ये गए संबलपूर के साथ, ठीक, और कौन-कौन सा आया तो छोटा नाकपू लिट्र में कितने जिले रह गए, तो दो जिले, रायपूर और बिलासपूर, संबलपूर तो चला गया ना, ठीक, रायपूर और बिलासपूर, दो जिले, अब बच गए, ठीक, अब आते हैं, अगली तिथी, वर्स 1905, 1905 में दुर्ग जिले की इस्थापना होती है, दुर जिले का गठन हुता है तो दुर्ग जिले का गठन हुआ ये वाला जो भाग है रायपूर तो इसी में से इधर वाले को अलग करके बना दिया जाता है दुर्ग जिला ठिक दुर्ग जिला तो 1906 में दुर्ग जिले का गठन होता है 1906 हमें दुर्ग जिले का गठन हुआ ठिक किस जिले से अलग करके बनाया गया था तो राइपूर जिले से क्योंकि हमेशा मात्र जिला पूछा जाता है क्या पूछा जाता है मात्र जिला मात्र मतलब क्या होता है माता अब आपको मान लो किसी जिले की माता मतलब कोई जिले के करके अलग हो करके जो जिला बनता है और जिस जिले से विभाजित हुआ है उसको मात्र जिला बोला जाएगा तो दुर्ग जो है राइपूर जिले से अलग हुआ तो राइपूर को क्या बोला जाएगा दुर्ग का मात्र जिला ठिक तो दुर्ग जिले की स्थापना किस वर्स 1906 में काफी बार पूछा गया है ध्यान रखना और कई बार ऐसे भी पूछा गया है 36 राज्य का तीसरा जिला कौन सा है तो दुर्ग जिले को माना जाता है ठिक कई बार चौथा भी बोल देता है क्योंकि चौथे नमर में इस्थापित हुआ ना पहले तीन इस्थापित ना राइपूर जिले से अलग हो करके ठिक ध्यान रहेगा अब आगे बढ़ते हैं सीधा हम चलेंगे अब 1947 15 अगस्ट 1947 को भारत अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हुआ याद है ना बच्पन से पढ़ते आ रहे हो 15 अगस्ट 1947 को भारत आजाद हुआ अपना क्या बोल नहीं है ठिक तो क्या है 15 अगस्ट 1947 की वी इंपोर्टेंट है प्रश्न पूछा जाता है कि भारत के स्वतंतरता के समय 36 गर्षेत्र में कितने जिले थे तो बताईए आप लोग कॉमेंट बॉक्स में आंसर करने का कोशिस करिएगा कि भारत के स्वतंतरता के समय 36 गर्षेत् लासपूर, दूर्ग, कितने जिले हुए, तीन जिले, ठिक, तीन जिले, 1947 की इस्थिति में, संबलपूर अलग हो चुका है, तो कई बार पुछा गया है, ध्यान रखोगे, 1947 में तीन जिले, अब आते हैं, वर्ष 1948, एक नवंबर 1948, क्या हुआ था भई, एक नवंबर 1948 को लगबग, लगबग, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, देसंबर, शाड़े-चार महीने बाद, 15 अगस्त, 1947 को भारत स्वतंत्र हुआ, उसके लगबग, लगबग, साड़े-चार महीने बाद, जिलों की संख्या, जो है न, कितनी हो जाएगी, चह हो जाएगी, ठिक, जि तीन नए जिले, तो देखिएगा, थोड़ा समय नक्सा यूज करूँगा, ठिक, नक्सा वैसे मैं कल अच्छे से बताऊंगा आप लोगों को, ठिक, तो तीन नए जिले बनाए गए, कौन-कौन से थे वो नए जिले, अब यहाँ पर देखो, ये तो हो गया बिलासपूर, ये बिलासपूर हो गया, ये हो गया रायपूर, ये हो गया दुर्ग, ये हो गया दुर्ग, ठिक, रायपूर, बिलासपूर, दुर्ग, तो 1948, एक नॉबर सन 1948 को तीन नए जिले बनाए गए, और 36 गड़ा चेतर में कितने जिले हो गए? छे जिले, पहले के तीन, रायपूर, बिलासपूर, दुर्ग, अब तीन नए जिले बनाये गए, कौन-कौन से थे वो जिले देखते हैं, ठीक, इसको हम लोग क्लीन कर देते हैं, भई, संबलपूर तो रहा नहीं न, तो हटा देते हैं, भई, संबलपूर 1905-1948 आ गया न, ठ इस प्रांत के अंतरगत आता था, तो वही मध्यप्रांत, अब मध्यप्रांत के नाम में थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया जाता है, मध्यप्रांत और बरार, उसके साथ बरार को जोड़ दिया जाता है, तो मध्यप्रांत और बरार उसका नाम हो जाता है, ठीक, तो भारत क आजादी के समय 36 गड़ छेत्र जो है मध्ध प्रांत और बरार प्रांत के अंतरगत आता था ठीक ये भी ध्यान रखना अब होता क्या है कि भारत में लगबग लगबग 565 के आसपास देशी रिया सकते राजे रजवारे थे ठीक तो अंग्रेज जब भारत छोड़कर जा रह ठीक तो राजा महराजाओं को भी ऑफर दिया कि भाया तुम या पाकिस्तान में मिलो या भारत में मिलो या पिर चाहो तो स्वतंत्र रहो ठीक तो ऐसे में देशी रियासतों में कुछ देशी रियासतों को थोड़ा सा लालच आ गया कि भाया हम लोग स्वतंत्र रहते हैं जैसे हैदराबाद हो गया, जुनागड हो गया, कस्मीर हो गया, इनको भी हम लोग डीटेल में देखेंगे, ठीक, तो होता क्या है, इनको लेकर के काफी कस्मकस चलती है, ग्रेह मंत्री बनाए जाते हैं, अपने सरदार वल्लब भाई पटेल, और उनके प्रयासों से पांच सो ब्यालिस के करीब, जो राजे रजवारे हैं, उनका विलै भारत में होता है, कस्मीर, हैदराबाद, जुनागड, इन सब में परेशानी आती है, लेकिन उसके बावजूद भी, जो सरदार वल्लब भाई पटेले, इनको भी भारत में मिला लेते हैं, ठीक, लगब इसके बाद राइगड, सारंगड, सक्ति, कवरधा, खैरागड, राजनाद गाओं, कांकेर, बस्तर, इस तरह से 14 रियासते थी 36 गड़ में, तो 1 नौंबर सन 1948 को इन 14 रियासतों का भारत संग में विलाय होता है, और 36 गड़ छेतर में इनी से मिला करके तीन नए जिले बना बस्तर जिला, इसको मैं नंबरिंग देता जाओं, एक, दो, तीन, यह हो गया अपना तीसरा जिला, इसके बाद अगले जो तीन जिले, अब एक से ही सुरू कर देते हैं, तो बस्तर, कांकेर और बस्तर रियासत से मिला करके क्या बनाए गया, बस्तर रियासत, इधर इस वा जो जस्पूर जिला है न, वो, ठीक, इसको अब क्लीन कर देते हैं, उपर जो जस्पूर जिला था, उसको राइगड जिले में सामिल किया गये, ठीक, अभी के लिए फिलाल उसको ध्यान मत देना, आगे मैं उसको रटवाऊंगा फिर, ठीक, रियासत वाला जब तब उसमें हुआएगा, लेकिन अभी के लिए ध्यान रखना कि सारंगड, राइगड, उदैपूर और जस्पूर, इन चार रियासतों को मिला करके, राइगड जिला बनाये गया, अब तीसरा जिला कौन सा बनाये गया, तो सर्गुजा जिला बनाये गया, कोरिया रियासत चांगभकार रियासत और सर्गुजा रियासत को मिला करके, ठीक, सर्गुजा जिला, सर्गुजा जिला, तिस तरह से, एक जनवरी 1948 को 36 गड़ छेत्र में, तीन नए जिले अस्टिक्टों में आए, और इसी के साथ 36 गड़ छेत्र में कितने जिले हो गये, तो 6 जिले, अच चला गया सकती वक्ती, तो देखो, इधर के जो रियासते थी, खैरागड, कवरधा, नांद गाउं, इनको दूर्ग जिले में सामिल कर लिया गया, ठीक, दूर्ग जिले में सामिल कर लिया गया, उसके बाद जो सकती जिला था, उसको बिलासपूर जिले में सामिल किया गया ठीक ध्यान रखना तो इस तरह से एक जन्वरी 1948 की स्थिती में हमारे 36 गड़ छेत्र में कुल कितने जिले थे तो 6 जिले थे important है ध्यान रखना और ये पूछा जाता है प्रश्ण कि भारत के स्वतंतरता के बाद इस्थापित जिले कौन से थे मतलब कि भारत जब स्वतंतर हुआ और उसके कुछी समय बाद किन जिलों की स्थापना हुई तो बस्तर राइगड सरगुजा इन तीन जिलों का नाम ध्यान रखना और ये भी पूछा जाता है कि भारत के स्वतंतरता के बाद देशी रियासतों के विलय के पस्चात देशी र 1956, 1956 में क्या हुआ था? देखो, अभी भी भारत के आजादी के बाद भी यही वाला चल रहा होता है, अंग्रेजों ने राज्य वाज्य बना दिये थे ना, मद्य प्रांथ, सैंट प्रांथ, बंबई, मदरास, यही वाला सिस्टम चल रहा होता है, ठिक? लेकिन भारत में आज के बाद भासाई आधार पर राज्यों के गठन की मांग होती है, एक आयोग बैठाया जाता है, जिसको मैंने बताया था, फजल अली आयोग, 1953 में, ठिक? तो वो जो है भासाई आधार पर राज्यों के गठन का कारे करता है, और उसी फजल अली आयोग के सिफारिशों के तह 1956 में भारत में बड़े पैमाने पर राज्यों का गठन होता है वो भी भासाई आधार पर और इसी क्रम में 1956 में एक नवंबर 1956 को एक राज्य की इस्थापना होती है जिसे हम जानते हैं मध्य प्रदेश के नाम से ठीक मध्य प्रदेश एक नवंबर 1956 को यह राज्य इस्थापित हुआ था ध्यान रखना कब एक नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश राज्य की इस्थापना होती है अब यहां एक और चीज ध्यान रखना अगर आपसे question पूछा जाए कि 36 गड़ भारत के स्वतंतरता के बाद किस प्रांत का हिस्सा बना तो मध्य प्रांत और उसके बाद लगा दोगे बरार मध्य प्रांत और बरार नाम परिवर्तन कर दिया गया बरार का छेत्र को भी उसमें सामिल कर दिया गया तो प्रांत का नाम क्या हो गया मध्य प्रांत एवं या और कुछ भी कर सकते हो मध्य प्रांत एवं बरार अंग अगस्त 1947 से 1 नवंबर 1956 तक 36 गड़ छेत्र जो है इसी मध्यप्रांत एवं बरार का हिस्सा था अब 1 नवंबर 1956 को मध्यप्रदेश राज्य की स्थापना होती है तो इस 36 गड़ छेत्र को पूरा का पूरा उपर से लेके नीचे तक ऐसा नहीं कि इदर की कुछ छेत्रों को ब 1956 में एक नवंबर 1956 में मध्यप्रदेश राज्य अस्तितों में आया और 36 गड़ को जो है मध्यप्रदेश का अंग बना दिया गया ठीक तो 1861 से लेकरके एक नॉवंबर 1956 तक राजधानी क्या थी नागपूर और राजज्य क्या था पहले मध्यप्रांत बाद में हो गया मध्यप्रांत एवं बरार ठीक ध्यान रहेंगा इतना अब जो मध्यप्रदेश है एक नॉवंबर 1956 को अस्तितों में आया तो इसकी राजधानी क्या थी भोपाल थी नहीं है अभीबी भोपाल उसकी राजधानी अब 1956 से और किया question पुछा जाता है तो एक question पूछा जाता है कि जिस समय 36 गढ़ मध्य प्रदेश का अंग बना उस समय 36 गढ़ में कितने जिले थे ये पूछा जाता है तो भई कितने जिले होंगे comment box में जल्दी से बताईएगा तो देखना इस समय 6 जिले 36 गढ़ में कितने जिले? 6 जिले क्योंकि भई इस भी 4 और कोई जिला नहीं बनाए ना तो कितने जिले होंगे 6 जिले मद्य प्रदेश राज्य के गठन के समय 36 गड़ छेतर में कुल 6 जिले थे तो यहां तक घ्यान में रहेगा अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अच्छा एक नौंबर 1956 में 36 गड़ में एक नए संभाग का गठन होत है एक नौंबर मतलब 1956 में ही बिलासपुर संभाग का गठन होता है सबसे पहला संभाग बना 1862 कि सुक्राइबर संभाग ऍथवार राहिपूर इसके बाद 1956 में बिलासपुरonie संभाग का गठन होता है या स्थापना होता है जो भी बूलना है ठैक टोटल अबी पाच संभा में बना, ठिक, अब देखते हैं आगे, ठिक, 1956, अब आते हैं सीधा, हम लोग, 1973, 1973 में, 36 गड़ छेत्र में, एक नए जिले का गठन किया जाता है, वो जिला कौन सा था, राजनाद गाओं, सात्वा जिला, ठिक, लिख देता हूँ मैं, सात्वा जिला, सात्वा जिला, राजनाद गाओं, किस जिले से अलग हो करके बनाया गया, तो दूर्ग जिले से अलग हो करके इसको बनाया गया, मतलब कि राजनांद गाउं जिले का जो मात्र जिला है वो कौन होगा दुर्ग जिला होगा साइद ही थूड़ा सा उपर चला गया इसको मैं नीचे लिखता हूँ ठीक राजनांद गाउं राजनांद गाउं जो कि नांद गाउं ठीक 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 तो ये हो गया अपना शात्वन जिला अब हम लोग एक संभाग देख लेते हैं बीच में हाला कि संभाग को मुझे बीच में नहीं लाना था, लेकिन इसको भी हम लोग एड कर ही लेते हैं, पांची तो हैं, ठीक, लिख ले न, इसको अलग से कुछ हाइलाइट कर सकते हूं, तुम लोग संभाग को मैं ऐसे गोला कर देता हूं, ठीक, ये ऐसे, ये संभाग, और बिल लासपूर के लिए, उननिस सव चपन, ठीक, उननिस सव चपन, ठीक, उननिस सव चपन, ऐसे गोला कर देते हैं, तो हमको ध्यान में रहेगा, कि ये संभाग है, ठीक, तो उननिस सव इक्यासी में, 36 गड़ छेत्र का, तीसरा संभाग, अस्तितों में आता है, कौन सा था वो डीटेल में पढ़ने वाले हैं, अभी बस तुम लोग ठेवरी देखो, सन, जो तिथिया हैं, उस पे कॉंसेंट्रेट करो अभी, इसको पुरा नोट डाउन करो, और अगले लेक्चर में हम लोग जो इन सब चीजों को, जितने भी हम लोग अभी जिले गठित कर रहे हैं, अस्तितों में आया, ठीक, ये उस समय जो है, पुरा का पुरा एक जिला हुआ करता था, ठीक, पुरा का पुरा एक जिला, आज के समय में साब जिले हैं, वो एक जिला हुआ करता था, उस समय, अब आगे देखते हैं, 1998 में, मद्द पर्देश छेतर में काफी सारे जिलों का गठन किया जाता है उसी के अंतरगर 36 गड़ छेतर में कुछ जिलों का इस्थापना हुआ जाता है यहां पर देखना थोक में नव जिलों का गठन होता है थोक में नव जिलों का गठन ठीक अभी तक तो हम लोग एक एक देख रहे थे एक एक जिला तीन जिला दो जिला ऐसे टाइप से देख रहे थे ठीक लेकिन अब जो है 1998 में नव नए जिलों का गठन होता है ठीक अभी तक कितने जिले हैं 36 गठ में 7 जिले राइपूर बेलासपूर दुर्ग बस्तर सरगुजा राइगर और सात्मा राजना दगाओं लेकिन 1990 में 9 नए जिले अस्थित्वों में आज आएंगे और टोटल कितने जिले होंगे तो जोड़ो 9 और 7 को जोड़ो तो कितने हो जाएंगे 16 जिले 16 जिले 36 गठ राज जी स्थापना की समय कितने जिले थे यह अकसर पूछा जाता है तो 16 जिले ठीक अब देखते हैं कौन-कौन से थे वो जिले तो हम लोग एक तरफ मात्र जिला लिखेंगे और दूसरी तरफ उनसे बनने वाले जिले तो बस्तर बस्तर जिले से अलग करके बनाया गया कांकेर ठीक, उसके बनाये गये यहां से दंतेवाडा कांकेर, दंतेवाडा बस्तर जिले से अलग करके बनाया गया कांकेर और दंतेवाडा उसके बाद राइपूर राइपूर के बाद बिलासपूर बिलासपूर उसके बाद सर्गुजा राइगड ठीक अब देखो राइपूर से दो जीले बनाए गए कौन-कौन से धमतरी जो दक्षन वाला भाग है उससे धमतरी बनाए गया फिर महासमुद ठीक है धमतरी महासमुद बनाए गया उसवाद अगला जो बनाए गया बिलासपूर से दो जीले बनाए गये बिलासपूर से बिलासपूर से दो जीले बनाए गये कौन-कौन से एक तो कोरबा एक बनाए गया जांजगीर चांपा जांजगीर चांपा जांजगीर और चापा जो है दो अलग-अलग नगर है दोनों नगरों को हस्देव नदी बीच से डिवाइड करती है ठिक अब आते हैं सर्गुजा से एक जिला बनाया गया कोरिया जिला ठिक उसके बाद राइगर से बनाया गया जस्पूर जिला ध्यान रखना इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि जो राइगर जो जस्पूर है वो पहले सर्गुजा के मतलब सर्गुजा जिले के अंतरगत रहा होगा ऐसा लोगों को लगता है बच्चों को लगता है लेगिन जस्पूर जिला किसके अंतरगत था वो था रा अब जो कवरधा जिला है वो बना था बिलासपूर प्लस राजनान गाउं से मिल करके बिलासपूर जिले का कुछ छेत्र बिलासपूर जिले का जो दक्षन पस्चीमी वाला जो छेत्र है और राजनान गाउं का उत्तरी भाग का कुछ छेत्र इसको मिला करके बनाया जाता है क कवरधा जिला ठीक तो प्रस्ण पूछा जाता है कि वह जिला कौन सा है जो दो जिलों के कुछ छेत्रों से मिलकर के बना था कवरधा अभी जो पाच्छे नए जिले बने हैं उनमें से भी एक जिला ऐसा है जो कि दो जिलों के कुछ छेत्रों से मिलकर के बना है मैं आगे बता तो कवर्धा इस पेसल केस है ध्यान रखना है दो जिलों के कुछ छेत्रों को मिला करके कवर्धा जिला बनाया गया था बिलासपूर का कुछ छेत्र और राजनाद गाओं का कुछ छेत्र मिला करके कवर्धा जिला बनाया गया था ठीक तो यहां पर ध्यान रखना नव जिलो कांकेर से लगा हुआ उसको धमतरी के रूप में इस्थापित किया गया पूर्वी भाग महासमुद्ध के रूप में इस्थापित किया गया ठिक तो राइपूर से महासमुद्ध और धमतरी बस्तर से कांकेर और दंतेवडा बिलासपूर से कोरबा और जांजगीर चापा को अलग करके नया जिला बनाया गया उसके बाद कवर्धा बिलासपूर और राजनान दाउंस के कुछ छेत्रों को मिला करके बनाया गया इस तरह वर्ष 1998 में हमारे 36 गड़ छेत्र में कुल कितने जिले हो गए 16 जिले अस्तितों में आए ठीक 16 जिले मतलब देखो साथ से सीधा 16 तो ठोक में 9 जिलों का गठन हुआ ठीक आगे देखते हैं 2000 2000 में क्या हुआ था भई एक नौवंबर सन 2000 को 36 गड़ राज्य की स्थापना हुई थी ठीक 36 गड़ राज्य की स्थापना हुई थी एक नौवंबर सन 2000 को और प्रश्ण पूछा जाता है कि राज्य स्थापना के समय 36 गड़ में कितने जिले थे तो लगाना कितना है 16 जिले ठीक 16 जिले इस्थापित हुए एक नौवंबर मतलब 16 जिले थे राज्य स्थापना के समय वर्तमान में कितने जिले हैं 33 मतलब कि 16 अभी मतलब हम लोगों को कितने 17 और जिले इस्थापित करना है अच्छा ये भी एक प्रश्ण बन सकता है कि राज्य स्थापना के समय कितने जिले थे ये तो बनेगा ही बनेगा 16 जिले अब दूसरा प्रश्ण क्या बन सकता है कि राज्य स्थापना के बाद से लेकर अब तक कितने नए जिले गठित किये गए हैं ये भी ध्यान में रख गठित हुई हैं एक नॉवंबर सन 2000 से ले करके आज प्रेयंत तक ठिक तो 17 नए जिले गठित हुई हैं ये भी माइड में बैठा के रखना हर चीज में बताता चलता हूं जो भी मेरे दिमाग में आता जाता है कि ऐसा question पूछा जा सकता है इस तरह से भी question पूछा जा सकता है जैसे भी मेरे दिमाग में आए कि ऐसे भी question बन सकता है तो वो चीज मैं आप लोगों के साथ जरूर से share करूँगा और आप लोग जो है उस चीज को note down करके रखिएगा ठिक अब आगे देखते हैं 2000 हो गया अब इसी में आगे हम लोग बढ़ते हैं 2003 2003 में क्या हुआ किसी भ ठिक हूंगा यहीं बताता जाओंगा आप लोग नोट डाउन करना बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और बहुत ज़्यादा सिंपल भी है ठिक बस आपको सन याद रखना है तो देखो बस्तर से जो दो नए जिले बनाए गए थे कांकेर और दंतेवाड़ा इनका नाम परिवर्तित किया गया तीन जिलों के नाम परिवर्तन यहां मैं यह बस लिख देता हूं तीन जिलों का नाम परिवर्तन अब भई कांकेर का क्या परिवर्तन किया हो गया आप लोगों को लगता होगा वीबी तो कांकेर है दंतेवाड़ा दंतेवाड़ा है ठिक देखो कां कांकेर, दंतेवाडा और कवर्धा इन तीनों के नाम परिवर्थित किये गए। कांकेर का नाम किया गया उत्तर बस्तर कांकेर। चेत रहना ये तो कबीर धाम तो उत्तर बस्तर कांकेर, डक्षण बस्तर दंतेवाडा और कबीर धाम ये नाम परिवर्थन किया गया। अच्छा एक चीज मेरे दिमाग में आ रहा है। वर्ष 2000 में जब राज जी स्थापित हुआ ना इस समय जिलों की संख्या थी कितनी 16 संभाग कितने थे। कितने संभाग गठित की हैं हमने गोला लगाया हूँ ना संभागों को ब्लैक से। तो ये 1862 में एक बना 36 गड़ राज जी इस्थापना से लेकर, के बाद से लेकर अब तक कितने संभाग बने हैं, तो दो संभाग, सर्गुजा और दुर्गर संभाग, ठीक, तो ये धिहान रखना, अच्छा एक और चीज धिहान रखना, कि जिस समय 36 गड़ राज जी इस्थापित हुआ, उसके से वैवस्था की गई थी, लेकिन ये जो सिष्टम है, मतलब इसको बंद किया गया था, ये निरणाए सही नहीं लगा सरकार को, क्योंकि संभाग की जरूरत थी, तो 2008 में इसको फिर से सुरू किया गया, ठीक, 2008 में इसको फिर से सुरू किया गया, और सर्गुजा संभाग बनाय जाता है तो वो चीद जब मैं सम्भाग वाला पढ़ाऊंगा तो इसको डीटेल में पढ़ाऊंगा तो 203 में तीन जिलों का नाम परिवर्थन आगे देखते हैं 2007 2007 में दो नए जिलों का गठन किया जाता है 2007 में दो नए जिलों का गठन किया जाता है कौन-कौन से थे ये जिले एक था बीजापूर दूसरा था नारायनपूर पूर-पूर वाले हैं थि नारायनपूर बीजापूर और नारायनपूर वर्ष 2007 में बीजापूर और नारहनपूर, ठिक, किस जिले से अलग हो करके बनाए गया था? तो बस्तर जिले को प्रिथक करके दो और ने जिले बनाए गया देखो, बस्तर जिले का विधाजन कब हुआ था? बही? 1998 में हुआ था, कांकेर और दंटेवरा बनाए गया, ठिक, उसके बाद देखो, फिर से 2007 में बस्तर जिले को विभाजित करके बिजापूर और नाराणपूर जिला बनाया गया। इस तरह से बस्तर छेतर में या बस्तर संभाग में 5 जिले हो जाती हैं। थिक कितने जिले पांच जिले बस्तर कांकेर दंतेवाड़ा बिजापूर नार्यनपूर तो पूछा जाता है राज्य इस्थापना के बाद सर्व प्रतम किन जिलों का गठन किया गया या सर्व प्रतम किस वर्स नविन जिलों का गठन किया गया तो 2007 और जिले इस्थापित ह वे बीजापूर और नाराणपूर इसका पूछा जाएगा कि राज्य गठन के पस्चात सरो प्रतम किस जिले का विभाजन किया गया तो किस जिले का विभाजन किया गया बस्तर जिले का विभाजन किया गया अच्छा यहां पर सौरी सौरी मैं माफी चाहूंगा एक चीज फ्लोव में हो जाता है माफी चाहूंगा आप लोग कॉमेंट करके बता दिया करिएगा हाला कि लाइब क्लास नहीं है लेकिन अगर ऐसी गलती हो भी जाती है तो अगले वीडियो में अगले लेक्चर में या फिर वीडियो के बाद मैं सौट वीडियो या किसी भी तरह से उस बस्तर जिले से नहीं बना था बस्तर जिले से दंतेवाडा बना और फिर दंतेवाडा से बीजापुर बना ठिक ध्यान रहेगा इतना तो ये था 2007 में दो नए जिलों का गठन इस बाद हम लोग देखते हैं 2008 में कमिस्नरी प्रणाली मतलब जो संभागिये प्रणाली है इस चार संभाग तो ध्यान रखना सन 2000 से लेकर के 2008 तक 36 गड़ में जो कमिस्नरी सिस्टम है कमिस्नरी प्रणाली संभागिये प्रणाली व्यवस्ता जो भी बोलो उसको खतम कर दिया गया था लेकिन 2008 में उसको फिर से सुरू किया गया और ये तीनों संभाग थे राइपूर सं बनेंगे त ś 1997 में जो डो नएजिश बने तो कितने जिले हो गए अब तो अगार इसका इस स्क्रींशॉट लेना चाहो तो ले लो वैसे मैं चाहूंगा कि आप लोग जो है मैं जैसे जैसे बोलता जाओं वैसे वैसे आप इसको लिखते जाएं तो ज्यादा अच्छा है इस्क्रिन्सॉट वगे लोगे तो आप लोग जो इसको अपने फोन में रखोगे और कभी उसको नोट भी नहीं करोगे ठीक तो सन पे कॉंसेंट्रेट करना है सन को पकड़ के रखना है और कल हम लोग इसको मैप में उतारेंगे तो ये चीजे फिर से रिपीट होगी कौन से सन में कौन सा जिला बना आप लोग उसको दुबारा सुनोगे ठीक संभाग पढ़ेंगे फिर मतलब पहले तो मैं संभाग बताने की कोशिज करूँगा संभाग 5 है उसके बाद फिर जिले पढ़ेंगे तो ये दो-चार बार में इसको रिपीट कर दूँगा तो आपको रटा मारने की जरूरत नहीं है बस आपके दिमाग में बैठ जाएगा और एक-दो बार इसको आप देख लेंगे तो आपको याद हो जाएगा ठीक तो हम लोग तहां तक पहुँचे है 2008 तक और अब जो है हम लोग देखेंगे आगे कितने जिलों का गठन हो रहा है कौन-कौन से जिले बनाए जा रहे है ठीक तो 2008 अब आते हैं हम लोग 2008 के बाद 2012 क्या हुआ था 2012 में 2012 में 1998 के समान ही फिर से एक बार ठोक में जिलों का गठन होता है और इस बार भी संख्या कितनी थी नव ठीक नव जिलों का गठन नव जिलों का गठन तो आपसे प्रश्ण पूछा जा सकता है कि 36 गड़ में व्रिहद पैमाने पर जिलों का गठन कब कब हुआ था किन वर्षों में हुआ था ऐसे पूछ सकता है तो एक तो 1998 में नव जिले उसके बाद 2012 में नव जिले एक दब ठोक में बहुत सारे जिले बने थे ना और 1948 में एक सात्व जिले अपि दो हजार बाईस में में भी एक सात्व जो है पांच जिले बनाए गये थे हालक थोड़ा सा फर्क था हालक इनमे भी थोड़ा थोड़ा फर्क था बट वह की ही वर्ष में था अब देखते हैं 2012 में जो 9 जिले बने थे, वो किन-किन जिलों से अलग हो करके बने थे, और कौन-कौन से वो जिले थे, ठीक, तो देखते हैं, एक तरफ वही मात्र जिला हम लोग देखेंगे, और दूसरी तरफ इस्थापित जिले, उपर से देखें इस बार, पहले नीचे से देखें थे, तो सर्गुजा मात्र जिला, सर्गुजा से दो जिलों का गठन किया गया, सर्गुजा से दो जिलों का गठन किया गया, कौन सा था, एक तो था, बलराम पूर, बलराम पूर, दूसरा था, सूरजपूर, सूरजपूर ठीक, बलरामपूर और सूरजपूर अगला हम लोग देखते हैं बिलासपूर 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 से बना मुंगीली जिला ठीक, बिलासपूर से मुंगीली जिला उसके बाद रायपूर में आते हैं रायपूर जिले से बनता है दो जिले बनाए गए रायपूर जिले से एक तो बलोदा बाजार दूसरा बना धमतरी ठीक, दूसरा बना धमतरी अब आते हैं हम लोग दूर्ग जिले में दूर्ग जिले में तो दूर्ग जिले से बनेगा बालोद और बेमितरा दूर्ग जिले से ठीक, कितने जिले हो गए बलरामपूर, सुरजपूर दो हो गए, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छे, ये साथ अभी भी दो जिले हैं ना, कहां बने थे ये दू जिले? बस्तर चेतर में, बस्तर संभाग में बस्तर जिले से अलग करके बनाया गया, कोंडा गाउं जिला कोंडा गाउं उसके बाद, दंतेवाडा से अलग किया गया, सुकमा को ठीक, तो इस तरह से नव नए जिलों का गठन होता है नव नए जिलों का गठन हुआ, बलरामपूर, सूरजपूर, मुंगेली, बलोदा बादा, धमतरी, बालोद, बेमेतरा, कोंडा गाउं और सुकमा अब यहां ध्यान रखना कि कौन से जिले, किस जिले से अलग हो करके बना था, बलरामपूर, सूरजपूर, दोनों जो हैं सरगुजा जिले से अलग हो करके बने थे मुंगेली जिला बिलासपूर जिले से अलग हो करके बना था बलोदा बाजार और धमतरी रायपूर जिले से अलग हो करके बने थे बालोदा और बेमेतरा दुर्ग जिले से अलग हो करके बने थे कॉंडा गाउं जो है बस्तर से अलग हो करके बना था ठीक, ध्यान रहेगा, अब देखो कितने जिले हो गए भाई, अभी तक कितने जिले हैं, 18 जिले हैं न, अभी तक, 18 जिले हैं, अब बन गए 9 नए जिले, तो टोटल कितना हो गए, प्लस करो, प्राइमरी स्कूल में ऐसे ही, जोड़ गटाना करते थे न, 18 जिले, 2007 में बन तो टोटल कितने जिले हो गए 27 जिले ठीक तो इस तरह से हमारे 36 गड़ को 27 जिले प्राप्त हुए कब वर्ष 2012 की स्थिती में अभी भी कितने जिले बचे हैं देखो 30 है ना टोटल वर्तमान समय में तो अभी 6 जिले बनने बाकी हैं ठीक मतलब वीडियो जो है खतम होने वाला है ज्यादा टिंसन मतलो ठीक तो 2012 में 9 नए जिले बने और इसी के साथ जो है 18 जिले बढ़ करके कितने हो गए 27 जिले आते हैं अगले सन पर 2013 2013 में क्या हुआ था 36 गड़ के पांचवे संभाग दुर्ग संभाग की स्थापना होती है ठीक इसको मैं ब्लैक से ही लिखूं क्या नित कन्फ्यूज हो जाओगे दुर्ग संभाग की स्थापना होती है कब 2013 में संभाग बोल रहा हूँ जिला नहीं ठीक जिला तुए 1906 में बन गया था वैसे ही बिलासपूर जिला कब बना था 1861 में संभाग कब बना 1906 में बस्तर जिला कब बना था उननिस सव अर्टालिस में संभाग कब बना? उननिस सव एक्यासी में. नविनतम इस्थापित संभाग दुर्ग संभाग. 2013 के बाद कोई भी संभाग नहीं बना आये. अब हम लोग अगले वाले जो वीडियो होगा जब हम लोग जिले वीले देखेंगे न डीटेल में तो उसमें मैं बताऊंगा किस संभाग में कितने जिले हैं इस टाइप से ठिक तो अभी के लिए बस संभाग कब बना वो ध्यान रखना क्योंकि बहुत सारी चीजे हैं और यहां से question जो है बहुत पूछा जाता है कौन सा जिला कब गठित हुआ किस जिले से अलग हो करके बना कौन सा संभाग कब बना ये सारा चीज पूछा जाता है क्रम भी पूछा जाता है क्रम देख लो संभाग का सबसे पहले राइपूर संभाग या 36 संभाग ठिक 1862 उसमा दूसरा संभाग बिलासपूर संभाग 1956 तीसरा संभाग 1981 बस्तर संभाग चौथा संभाग सरगुजा संभाग 2008 पाच्वा संभाग दुर्ग संभाग 2013 ठिक तो अब जिले देख लेते हैं भी फिर से आते हैं वर्ष 2020 में 2020 मतलब हमारे भुपेज बगेल जी का राज काका जी का राज ठिक तो 2020 में 10 फरवरी 2020 इसका डेट भूछा गया है 10 फरवरी 2020 को यह अपना जो बिलासपुर जिला है ना जिसको 2012 में विभाजित करके मुंगेली जिला गठित किया गया था तो 2020 में बिलासपुर जिले को फिर से एक बार पुनर गठित किया जाता है या विभाजित किया जाता है और बिलासपुर जिले से एक नया जिला बना गोरेला पेंडरा मरवाही। लंबे लंबे नाम वाले जिलों का दौर सुरु हो जाएगा। गौरेला पेंडरा मरवाही, आगे और देखेंगे तीन जिलों के नाम नहीं है एक ही जिले के नाम है ध्यान रखना गौरेला पेंडरा मरवाही दरशल हुआ ये विलासपुर जिले के जो उपरी भाग है जो कूरिया मद्धिप्रदेश से लगा हुआ है उसके तीन तहसिलों को मिला करके जिला बनाना था तीन तहसिल थे गौरेला पेंडरा मरवाही अब सभी तहसिल के लोगों ने एक तरह से आवाज उठाना सुरू कर दिया जिले का नाम हमारे तहसिल के नाम से होना चाहिए तो काका ने दिमाग लड़ा है लो सब खुसों किसी को नाराज नहीं करूँगा तो क्या कर दिया सभी तहसिलों के नाम से जिले का नाम रग दे गौरेला पेंडरा मरवाही सौट में जी पी एम ठीक ते कौन से क्रम का जिला है पुछा गया है काफी बार 28 जिला ठीक 28 जिला ऐसे जो मतलब सिंगल में जो जिले बने हैं जैसे राजनान गाओ बना है अकेला वैसे ही ये बना है अकेला जी पी एम तो पुछते हैं ऐसे कि भही 7 जिला कौन सा है राजनान गाओ 2022 में पांच जिले बनाया जाते हैं, कौन-कौन से थे ये पांच जिले उनको देखेंगे और जो भी उनका वो है, क्या बोलना चाहिए, क्या बोलेंगे उनको यार, अपना मात्र जिला, ठिक, सॉरी, मात्र जिला, तो सबसे पहले हम लोग पकड़ते हैं राजनाद गाउं को, ठिक, राजनाद गाउं, तो राजनाद गाउं से दो जिले बनाये गए, ठिक, राजनाद गाउं से दो जिले बनाये गए, पहला हम पकड़ेंगे मुहला मानपूर, मुहला, दो जिले का नाम नहीं है, एकी जिले का नाम है ध्यान रखोगे मोहला मानपूर और इतना ही नहीं है और आगे भी है मोहला मानपूर अमबागड चवकी हैं अमबागड चवकी ये एक जिले का में आया था, 2 सितंबर 2022, 2 सितंबर 2022 को अस्तितों में आया था, अगला जो जिला है, जो राजनान गाउं जिले से ही बना है, वो है, खैरागर्ण, छुई खदान, गंड़ई, ठीक, खैरागर्ण, छुई खदान, गंड़ई, जिला, ठीक, ये कब बना था भही, ये बना था, 3 सितंबर, कब बना था, 3 सितंबर 2022 को बना था, अगला जिला, हम लोग अगला देखते हैं, अगला जिला होगा, राइगर्ण, प्लस राइपूर, मतलब दो जिलों के कुछ तहसिलों को मिला करके बनाया गया है, सारंगड बिलाईगड, ये कब बना है, ये बना है, दो सितंबर 2022 को, सारंगड बिलाईगड जिले की स्थापना होती है, ठीक, तो राइगर्ण, राइपूर से एक जिला बनाया गया, ठीक, बनाया जाता है, नहीं होगा, बनाया गया, मनेंद्रगड, मनेंद्रगड, चिर्मिरी, भरतपूर, बस इतना ही है, नहीं, तो फिर वो एक मूवी है, धमाल मूवी, उसमें अरसदवार सी गाड़ी में बैठता है, लिफ्ट लेता है, गोवा जानी के लिए, हाई हेलो हो ज आते हैं, आदी, माना, वो यह करके, फिर वो अपना नाम बताना शुरू करता है, चिन्ना स्वामी, चिन्ना स्वामी आयर, ए फ्लाना धिमकाना ऐसे, तो वैसे ही टाइप से, मनेंद्रगड, चिर्मिरी, भरतपूर, भरतपूर जिला, तो कोरिया जिले से अलग करके बनाय किस्वा जिला कहा जाता है, सक्ति अच्छा, यहां पर मात्र जिले का नाम लिखना था ना, उल्टा हो गया, चलो इसको सीधा कर देते हैं, जांजगीर चापा, इस बार मैं जांजगीर चापा को सौट में लिखूंगा, पहले लिखा जा चुका है, ठीक, इसलिए, जांज ठीक, सक्ति जिला, 9 सितंबर 2022, तो अभी जो लास्ट में जो जिले बने हैं न, यह काफी इंपोर्टेंट हैं, पुछा जाता है अभी, के हाल फिलाल जितने भी एक्जाम हो रहे हैं, उनमें पुछा जा रहा है, ठीक, तो राजनानदाओं जिले से दो जिले बनाया गया, म एक एक तहसिल को मिला करके बनाया जाता है सारंगड बिलाईगड जिला, उसबत कोरिया जिले से बनाया गया, मनेंदरगड चीरमीरी भरतपुर जिला, उसबत जांजगीत चापा जिले से बनाया गया, सक्ति जिला, तो यहाँ पर एक चीज जहां तखना, कि जो 29 जिला है, खैरागड छुई खदान गंडई 32 नंबर का जिला है मनेंद्रगड चीरमीरी भरतपूर और 33 नंबर का जिला है सक्ती जिला ठीक सक्ती ठीक तो ध्यान रहेगा अब यहाँ पर इनको जो है सौट में बोला जा रहा है जैसे कि मोहला मानपूर अंबागड चोकी इसको क्या बोला जा रहा है MMA MMA सौट में जैसे GPM नाम रख दिया है ना GPM गौरिला पिंडरा मरवाही वैसे ही मोहला मानपूर अंबागड चोकी MMA MMA खैरागड छुई खदान गंडई इसको क्या बोलेंगे KCG यहीं लिख दिखता हूँ दिख रहा होगा KCG खैरागड छुई खदान गंडई सारंगड विलाईगड को क्या बोलेंगे SB मनेंदरगड चीरमीरी भरतपूर MCB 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 सक्ति का तुझ अबरूरत नहीं है ना राइपूर वाला जो भाग है ना मतलब सारंगड विलाईगड जो जिला है तो यहाँ ध्यान रखना कि जो सारंगड तहसील है वो राइगड जिले की अंतरगत आता था और जो बिलाईगड जिला है वह बलोधा बाजार माफीच आँगा यहामें राइपूर लिख दिया ह तो बलोदा बाजार जिले का है बिलाईगड ठीक राइगड से सारंगड जिला बलोदा बाजार जिले से बिलाईगड तहसिल को अलग करके क्या बनाये गया सारंगड बिलाईगड तो दो जिले इस तरह के हो गए जो की दो अलग-अलग जिलों के कुछ छेत्र को मिला करके ब राइगड और बलोदा बाजार जिले के कुछ तहसिलों को मिला करके बनाये गया पहले मैंने राइपूर लिखा था उसको सुधार लेना ठिक राइगड और बलोदा बाजार जिले के एक एक तहसिल को अलग करके क्या बनाये गया सारंगड बिलाइगड जो है राइगड जिल तो ये थे भई, 33 जिले, 5 जिले बन गए, इधर 28 थे ना, ये 28 मा जिला था, GPM, 28 मा जिला था, इधर 5 जिले बन गए और 5 प्लस 28, कितना हो गया? हमको मिल गया हमारा 33 जिला, ठीक? तो वरतमान समय में कितने जिले हैं? 33 जिले और 5 समभाग, ठीक? 33 जिले और 5 समभाग, अब यहाँ पर मैं एक छोटा सा, आप लोगों को एक, मतलब एक निसकर्स मैं बताना चाहूंगा, जो हम लोगों ने इस पूरे टॉपिक को डिसकर्स किया, तो उसमें निसकर्स क्या निकलेगा? हम लोगों ने क्या देखा? 1862 से, मैं इसको क्लीन कर ले है तो ले ले ना, ये बलोदा बाजार है, बाकि मैं तो कहूंगा कि मेरे साथ साथ आप लोग नोट डाउन करते जाएए, तो स्क्रीन सॉट लेने वेने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक? तो, कंक्लूजन, निसकर्स, हम लोग देखते हैं थोड़ा सा इसका, कि क्या नि देखो, क्या बताने वाला हूँ, कि हमने देखा, 1861 या 1854 ही ले लेते हैं हम लोग, 1854 से ले करके, आज प्रियंत, 2024 तक, 36 गड़ छेत्र में, कितने जिलों का गठन हुआ? 33 जिले बने, ठीक है? 33 जिला, पांच संभाग, अब इस बीच जो है, 36 गड़, अलग अलग प्रशासनिक केंद्र या फिर क्या बोलना चाहिए? 36 गड़ ने काफी सारी चीज़े देखी, काफी लंबा समय हो रहा है न, 1854 से 2024, 24, 44, 54, लग बग लग बग, 170 साल, 170 सालों में, 36 गड़ में 33 जिले बने, 5 संभाग बने, और इन 170 सालों में, हमारे 36 गड़ में, क्या बोलना चाहिए? अंग्रेजों ने सासन किया, कुछ छेतरों में रियासते थी, ठीक, उसके बाद भारत के आजादी के बाद मध्यपरांत का अंग रहा, फिर मध्यप्रदेश का अंग रहा, उसके बाद फिर अभी 2000 से ये जो है, अलग प्रिथक राज्य की रूप में, अस्तितों में है, त ऐसे, देखिए, सबसे पहले हम लोग देखेंगे, ब्रिटिश काल, इसका सन हम लोग लिख लेते हैं, अठारा सव, चववन से, उन्निस सव, सैंतालिस, क्या बताने जा रहा हूँ, ध्यान से देखना, ठीक, इसके उपर में अपन कर देते हैं, च्छत्तिस गड़, जिला, या 33 जिला हम लोग कर लेते हैं, 33 जिलों का गठन, यही कर लेते हैं, 33 जिला, ठीक, तो ब्रिटिश काल, 1854 से 1947, उसके बाद सीधा हम लोग तीसरा ले ले लेते हैं, दूसरा ले ले लेते हैं, स्वतंत्र भारत या फिर इसी को हम लोग दो भागों में और बाढ़ सकते हैं एक तो मध्यप्रांक इसको मैं सीपी लिखूंगा सीपी एंड बरार ठीक दूसरा हम ले सकते हैं एंपी सीपी एंपी इसको दो कर देते हैं क्या ठीक ऐसे दो ही कर देते हैं इसको भी ठीक और उसके बाद 36 गड़ प्रिथक 36 गड़ इसमें सन हम लोग लिख देते हैं उनिस सव 47 से 56 ठीक उनिस सव 56 से 2000 ठीक अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे 2000 से अब तक अब यहाँ पर क्या बताने वाला हो तो देखिएगा इन वर्षों में 1854 से सन 2024 तक लगबग लगबग 170 वर्ष का समय बीत गया और इन 170 वर्षों में हमारे 37 चेतर में अंग्रेजों ने सासन किया जो वो CP एंड बरार वाले थे मध्यपरांत और जो बरार वाली जो सरकार थी उसने हमारे यहाँ शासन किया आजादी के बाद ठीक लगबग लगबग देखा जाये तो 9 साल उसके बाद फिर मध्यपरदेश सरकार में हमारे यहाँ सासन किया 44 वर्सों तक 1956 से 200 नहीं 2000 करना पड़ेगा इसको नहीं तो 220 हो जाएगा ठीक उसके बाद फिर 2000 से लेकर के अब तक 36 गड़ जो है प्रिथक राज्य की रूप में है तो इन वर्सों में या इन कालों में हमारे 36 गड़ में कितने राज्य स्थापित हुए इसको हम देखेंगे ठीक अब आते हैं हम लोग सबसे पहला काल तो ब्रिटिस काल में हमारे 36 गड़ में कुल कितने जिलों का गठन हुआ तो चार जिलों का गठन हुआ था राइपूर बिलासपूर संबलपूर उसके बाद 1905 में संबलपूर को हटा दिया गया माइनस किया गया दो 1906 में तीसरा जिला बनाया गया दुर्ग को ठीक तो इस प्रकार हम लोग देखें ब्रिटिस काल में हमारे यहां चार जिले गठित किया गया जिसमें से 1947 की इस्थिति में तीन जिले बच गये ठीक तो दोनों प्रकार से याद रखना है क्योंकि कोश्चन पूछ सकता है कि ब्रिटिस काल में 36 चेतर में कितने जिलों का गठन हुआ था तो चार जिलों का गठन हुआ था अगर option दिया रहे एक दो तीन चार या फिर तीन नहों एक दो चार पांच ऐसा दिया हो तो चार को लगा सकते हो ठीक क्योंकि चार जिलों का गठन हुआ था बाद में एक को मा करके सन 2000 की इस्थिति में ठीक उननिस सो सेंटालिस से 2000 की इस्थिति में यहां पर ओवर आल भी हम लोग देखेंगे 1947 से 2000 ठीक है ना तो 1947 से 1956 के बीच जब 36 गड़ मद्य प्रांते ओं बरार का अंग था तो कितने जिलों का गठन हुआ भाई तीन जिले थे 1947 में जो ब्रिटिस काल में बने थे और उसके पर एक जनवरी 1948 में तीन नए जिले बने बस्तर राइगड़ और सरगुजा ठीक तीन नए जिले बने तो इस काल में हम लोग देखते हैं कि तीन नए जिले बने कितने तीन नए जिले बने तो आप से पूछ सकता ह तीन नए जिले बने ठिक उस पर MP MP में हम लोग आते हैं तो भई 1956 से लेकर के 2000 के बीच में कितने जिले बने एक बना 1973 में राजनान गाओं 1998 में नव नए जिले बने कौन-कौन से दंतेवाडा, कांकेर, धंतरी, महासमूंद, जानगीर चापा, कोर्बा, कवरधा, जस्पूर, कोरिया ये सब टोटल नव जिले बने ना तो एक 1973 में और नव जो है मैं यहाँ सन लिग दू क्या 1973 में एक बना 1998 में नव बने टोटल कितने हो जाएंगे 10 ठीक तो 36 गड़ राज जे मध्य प्रदेश का अंग रहा उस समय कितने जिले बनाए गए तो 10 जिले बनाए गए आपसे question पूछ सकता है कि 36 गड़ राज प्रशन ऐसे बन सकता है कि मध्य प्रदेश के अंतरगत 36 गड़ छेतर में कितने जिलों का गठन हुआ तब क्या लगाना है दस लगाना है और मध्य प्रांत के अंतरगत स्वतंत्र मध्य प्रांत की में बात कर रहा हूं ठीक तो इसमें 3 जिले बने 19 सव 48 में ठीक ओवरॉल कितना 3 बाद में टोटल करेंगे सबको ठीक तो ब्रिटिस काल में 3 जिले अथवा 4 जिले जिन में से एक माइनस हो गया स्वतंत्र भारत में 36 गड़ मध्य प्रांत का अंग रहा कुछ वर्सों तक तो उस समय कितने जिलों का गठन हुआ तो 3 जिलों का गठन हुआ 36 गड मद्य प्रदेश के अंतरगत 44 वर्सों तक रहा इस बीच 36 गड में कितने जिलों का गठन हुआ तो 10 जिलों का गठन हुआ और overall अगर हम लोग देखें स्वतंत्र भारत में 1947 15 अगस्त 1947 से लेकर के 1 नॉवंबर सन 2000 की इस्थिती में 36 गड में कुल कितने जिलों का गठन ह हुआ ठीक 16 जिलों का गठन हुआ overall स्वतंत्र भारत में ठीक है ना तो यह ध्यान रहेगा अब आते हैं हम लोग प्रिथक 36 गड में अब प्रिथक 36 गड में कब-कब राज्यों का गठन हुआ है तो भाई एक तो 2007 में गठित हुआ दो जिले 2012 में 9 जिले बने फिर 2020 में एक जिला बना फिर 2022 में 5 जिले बने तो टोटल कर लो इसको 2 और 9 कितना होगा 11 और 1 कितना होगा 12 12 और 5 कितना होगा 17 ठीक तो प्रिथक 36 गड में 17 जिले गठित हुए है तो यह आप लोग ध्यान में रखोगे कि ब्रिटिस काल में कितने जिले बने तो ब्रिटिस काल में 3 जिले ब्रिटिस काल में कुल 4 जिले अस्तित्तों में आए लेकिन एक जिले को माइनस कर दिया तो बच गए 3 जिले ठीक स्वतंत्र भारत में 1947 से लेकर के सन 2000 की इस्थिती में स्वतंत्र भारत में 36 गड़ में 16 जिले बने थे वैसे तो स्वतंत्र भारत अभी तक भी है तो उसको आप लोग 30 भी कर सकते हैं option के हिसाब से कई बार ऐसे भी पूछ सकता है ने सोतंत्र भारत में अब तक चतिसगड़ छेतर में कितने जिले बने हैं, अब तक अगर ऐसे बोले ना तब फिर 30 जिले बोलोगे, ठीक, 3 को माइनस कर दोगे, ठीक, लेकिन अगर पूछे 1947 से लेकर के वर्स 2000 तक चतिसगड़ छेतर में कितन जिलों का गठन हुआ तो 10 जिलों का गठन हुआ और दो बार 36 गण में जिलों का गठन किया गया एक बार 1973 में और एक बार 1998 में मद्य प्रदेश के अंतरगत 10 जिले CP&BARAR के अंतरगत 3 जिले 1948 में तो इस तरह से भी ध्यान में रखना है कि किस काल में किस अवधी में कितने-कितने जिलों का गठन हुआ है और किन-किन वर्सों में जिलों का गठन हुआ है तो यहां पर भी मैं लिख देता हूँ जैसे की अठारा सव एक सट तीन जिले उन्निस सव छे एक जिला ठिक 1866 में तीन जिले बने 1906 में एक जिला बना ठिक उस वाद 1948 में तीसरी बार जिलों का गठन किया गया तीन जिले बनाए गये उस वाद 1973 में फिर 1998 में फिर 2007 में फिर 2022 में फिर 2020 में फिर 2022 में फिर 2022 में इसको मैं 22 बोला यह 12 है ठिक तो इस तरह से आप लोग देखोगे एक दो तीन चार पांक छे साथ आट नव नव बार जो है कुल जिलों का गठन हुआ है नव बार जिलों का गठन यह भी पूछ सकता है ना कितनी बार जिलों का गठन हुआ है तो नव बार जिलों का गठन हुआ है नव बार नाइन टाइम्स तो नव बार जिलों का गठन कि गया है 36गण में और 9 बार में कुल कितने जिले बने हैं 33 जिले बने हैं इन में से आप लोग देख न कि 1906 में एक जिला बना ठिक 1973 में एक जिला बना और 2020 में एक जिला बना एक एक जिले कब बने है तीन वर्सों में बने है उसके बाद दो जिलों की अगर हम बात करें तो 2007 में दो जिले बने है ठिक उसके बाद तीन जिलों की बात करें तो 1861 में तीन जिला बना है तो ऐसे भी पुछा जा सकता है और टोटल जो है 9 बार जिलों का गठन हुआ है और 9 बार जिलों के गठन में टोटल 34 जिले गठित किये गए जिन में से 1 को माइनस किया गया और बच कितने गए 33 जिले ठिक ऐसे ध्यान रखना समभाग थोड़ा सा हम लोग देख लें तो समभ संभाग बिलासपूर और रायपूर संभाग ठिक अगर ऐसे प्रश्ण पूछा जाए ब्रिटिस काल में चतिसगर चेतर में कितने संभाग गठित किये गए थे तो एक संभाग रायपूर संभाग या चतिसगर संभाग ठिक और मद्यप्रदेश के अंतरगत चतिसगर चेतर म कितने संभागों का गठन किया गया, तो बिलासपूर संभाग 1956, बस्तर संभाग 1981, प्रिथक 36 गड़ में दो संभाग सरगुजा और दुर्ग संभाग, ठिक, 2008 में और 2013 में, तो आज के लिए फिलाल इतना ही रखते हैं, कल हम लोग देखेंगे, इसको जो है, नक्से में हम लो तो फिलाल आप लोग जो है, इसको अच्छे से notes बनाईए, और जितने भी sun है, उसको sequence में पकड़ने की कोशिस करिएगा, वैसे ये भी repeat होगा, ये वाला जो class है, जिला वाला संभाग वाला, ये आगे चलेगा, दो चार classes में लूँगा, जिसमें ये चीजे जो है, आप ल बन जाएगा, एक बार बिगड़ेगा, दो बार बिगड़ेगा, पांच बार बिगड़ेगा, दस बार बिगड़ेगा, लेकिन आखिरकार वो बन ही जाएगा, और एक बार नकसा बन गया, तो वो आपके यहाँ छप जाएगा, दिमाग में छप जाएगा, और वो फिर कभ है 1861, 1862, 1905, 1906, 1947, 1948, 1956, 1973, 1981, 1998, 2000, 2003, 2007, 2008, 2012, 2020, 2022, ये भी याद हो जाएगा, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, ठीक, ये सारा चीज याद कराने का जो जिम्मेदारी है वो मेरा होगा, मैं आप लोगों को याद करवाओंगा, बस आप लोग जो है मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा, वीडियो को सुरू से ले करके आखिर तक, बिना इसकीप किये, आप लोगों को देखना है, ध्यान लगा करके, और साथ में नोट्स वगेर बनाते चलना है, ठीक, और जो वीडियो लेक्चर्स हैं, ऐसे ही लंबे- लंबे-लंबे होंगे, तभी मैं आप लोगों को अच्छे से डील कर पाऊंगा, अच्छे से समझा पाऊंगा, ठीक, तो आज का वीडियो मेरे ख्याल से कुछ जादा ही लंबा हो गया, तो फिलाल इसको यहीं पर हम लोग समाप्त करते हैं, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा जरूर से बताईएगा, और कहीं पर कोई भी डाउट हो, या फिर कहीं पर कोई भी मिष्टेक हो, जैसे कि मैंने कुछ जगहों पर एक-दो मिष्टेक किया था, हाला कि वो चीज मेरे को रियलाईज हुआ, तो मैंने उसको सुधार भी दिया, लेकिन कहीं पर अगर मै करिएगा अपने संगी साथियों के साथ, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने अच्छे-चे कॉमेंट, कॉमेंट बॉक्स में लिखिएगा अपने विचार ठिक, और चैनल को सब्सक्राइब करना है, बैल आइकन को दबाना है ताकि आपको टाइम पर नोटिफिके मिल सके, बस इतना ही वीडियो को आखिर तक देखिने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.